हाय गाइस, स्वागत है आपका अपना channel all subject with Anshu. और आज यहाँ पर आज हम आप लोगों के लिए लेकर आए हैं मैथ ट्रिक क्लासेज। और यहाँ पर आज हम आपको बताने वाले हैं कि वर्ग, दो डिजिट वाली संख्याओं का वर्ग हम कैसे निकालें। तो इसके लिए एक छोटा सा ट्रिक हम आपके लिए लेकर आए हैं, जिसको हम आपको बताएंगे। अगर आप उसको प्रैक्टिस करेंगे, जितना ज़्यादा आप उसको प्रैक्टिस करेंगे आपके लिए वो उतना ही बेहतर हो जाएगा। तो आइए देखते हैं कि ये ट्रिक कैसा है। देखिए आज हम आपको दो ट्रिक बताएंगे। दो ट्रिक में आपको 11 से लेकर निन्यानवे तक की जो वर्ग निकालना है, ये एक बहुत ही बहुत कम समय में आप तुरंत निकाल ले जाएंगे। जैसे ही आपको कोई कोई कहेगा तुरंत आप निकाल ले जाएंगे। आपको ज़्यादा दिमाग भी नहीं लगाना है, बस आपको एक से लेकर दस तक आपको सिर्फ वर्ग याद कर लेना है। उसके बाद फिर आप ट्रिक के माध्यम से तुरंत निकाल लीजिएगा। कैसे, आइए देखते हैं। गाइज अभी हमने आपको बताया है कि हम आपको आज दो ट्रिक बताने वाले हैं, और जिसमें से पहला ट्रिक है कि जिन संख्याओं के पीछे पाँच लिखा होता है उन संख्याओं का वर्ग कैसे निकालें। और दूसरा ट्रिक हमारा क्या होगा कि जिनके पीछे पाँच नहीं होता है तो उन संख्याओं का वर्ग हम कैसे निकालें ट्रिक के माध्यम से। तो आइए देखते हैं कि जिन संख्याओं के पीछे पाँच होता है उनका पहले कैसे निकालते हैं। तो इनको निकालने के लिए आप एक सेकंड में ही निकाल ले जाएंगे। कैसे, देखिए सबसे पहले इसका वर्ग करिए। यहाँ पर ये जो पाँच है इसका वर्ग करेंगे तो कितना हो जाएगा पच्चीस, तो यानी पन पचा पच्चीस। और उसके बाद क्या होगा, और उसके बाद इसके आगे जो संख्या है यहाँ पर जैसे चार है तो चार का वर्ग करने के बाद चार जोड़ दीजिए, यानी कि चार का वर्ग करेंगे तो कितना हो जाएगा चार चौक सोलह, और सोलह में चार जोड़ जोड़ देंगे तो कितना हो जाएगा सोलह और चार बीस, तो यानी कि ये हमारा वर्ग हो गया। तो यानी कि इसको तो आप एक सेकंड में निकाले जाएंगे, सिर्फ आपको वर्ग पता होना चाहिए एक से एक से लेकर दस तक। कैसे, यहाँ पर जैसे कि हमने कैसे किया, यहाँ पर इसका वर्ग सबसे पहले किया तो यानी कि पाँच का वर्ग किया करेंगे तो यहाँ पर कितना हो जाएगा पच्चीस, और चार का वर्ग करने के बाद यहाँ पर इतना इतना वर्ग करिए और जितना यहाँ पर आगे लिखा हो उतना ही जोड़ दीजिए। जैसे यहाँ पर चार था तो चार चौक सोलह चार बीस। तो ऐसे अब आइए देखते हैं अगला। अब देखिए यहाँ पर जैसे पैंसठ है तो पैंसठ का सबसे पहले हम पाँच का वर्ग करेंगे तो पाँच का वर्ग यहाँ पर कितना हो जाएगा पच्चीस, और यहाँ पर छः है तो छः छंग छत्तीस, और छत्तीस में छः जोड़ेंगे कितना हो जाएगा छत्तीस में छः जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा बयालीस। तो यानी कि पैंसठ का वर्ग कितना हो गया बयालीस और पच्चीस। और इसके बाद जैसे यहाँ पर पचहत्तर है तो पचहत्तर में पाँच का वर्ग करेंगे कितना हो जाएगा पच्चीस हो जाएगा। अब इसके बाद सात का वर्ग करेंगे और सात ही उसमें जोड़ देंगे तो यानी सात से उनचास, उनचास और सात जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा छप्पन, यानी छप्पन पच्चीस इसका वर्ग हो गया। अब जैसे पैंतीस का है तो पैंतीस का वर्ग कितना करेंगे पन पचा पच्चीस, यहाँ पर पाँच का वर्ग करेंगे तो पच्चीस हो जाएगा, और यहाँ पर तीन है तो तीन त्रिक का नौ, और नौ में तीन ही जोड़ दो, यानी इस इसी का वर्ग करो, इसी का वर्ग करने के बाद यहाँ पर जितना हो उसको जोड़ दो, तो यानी तीन त्रिक का नौ और नौ तीन बारह, तो यानी बारह पच्चीस ये हमारा क्या हो गया, ये हमारा वर्ग हो गया। और इसके बाद अब हम देखते हैं कि जिन संख्याओं के पीछे पाँच नहीं लिखा होता है उन संख्याओं का हम कैसे ट्रिक, इसी तरह ट्रिक के माध्यम से उनका कैसे हम वर्ग निकालें, आइए उसे भी देख लेते हैं। आइए दोस्त इसमें देखते हैं कि यहाँ पर देखिए पाँच नहीं लिखा हुआ है, इसमें भी देखिए पाँच नहीं लिखा हुआ है, यानी कि जिन संख्याओं के पीछे पाँच नहीं लिखा होता है उन संख्याओं का हम वर्ग कैसे निकालें। तो इसके लिए सबसे पहले आपको करना क्या है, आपको सबसे पहले यहाँ पर लिखना है, यहाँ पर इसका वर्ग लिखना है, तो इसका वर्ग कितना हो जाएगा, चार हो जाएगा। और यहाँ पर कुछ बीच में जगह छोड़ दीजिए, उसके बाद फिर यहाँ पर कितना लिखना, इसका वर्ग लिखना है, तो इसका तीन का वर्ग करेंगे तो कितना हो जाएगा, नौ हो जाएगा। तो लेकिन यहाँ पर ध्यान रखना आपको ये है कि यहाँ पर हमको दो संख्याएँ भरनी होती हैं, यानी कि दो संख्याएँ आना चाहिए यहाँ पर। अगर दो संख्याएँ नहीं आ रही, जैसे यहाँ पर एक संख्या आया, तीन का वर्ग करें तो यहाँ पर एक संख्या, तो यहाँ पर हम जीरो लगा देंगे, ठीक। अब इसके बाद क्या करेंगे हम, अब इसके बाद जो बीच में जगह छोड़े हैं इसको कैसे भरेंगे, तो इसको भरने के लिए सबसे पहले क्या लिखेंगे यहाँ पर, इसको इसको आपस में हम क्या करेंगे, गुणा करेंगे। गुणा करने के बाद ये जो दो है इसको फिर गुणा कर देंगे। कैसे, यहाँ पर जैसे दो गुणे तीन, तो यहाँ पर हम बाहर कर देते हैं, दो गुणे तीन कर देना है तो कितना हो जाएगा, तीन दूनी छः हो जाएगा। अब इसके बाद ये जो दो है इसको ये छः से गुणा कर देना है, तो छः दूनी बारह। अब यहाँ पर जितना हो जाएगा उसको यहाँ पर आप लिख दीजिए। लिखने के बाद आप क्या करेंगे, आप इन दोनों को यानी इन सभी संख्याओं को आपको जोड़ देना आपस में। कैसे जोड़ेंगे, यहाँ पर जैसे सबसे अंत में जो लिखा होता है उस संख्या को उसी तरह ही लिखना है आपको, फिर उसके बाद उस संख्या को छोड़ देना है। अब उसके बाद देखना है उसके आगे जो संख्या लिखा हुआ है उसको हम उसके आगे वाली संख्या से जोड़ देंगे। तो यहाँ पर दो प्लस जीरो करेंगे तो कितना हो जाएगा, दो हो जाएगा। और इसके बाद अब यानी कि यहाँ पर इसको इसको जोड़ चुके हैं तो यानी कि यहाँ तक हम संख्या भूल जाएंगे, यानी इसको हम छोड़ देंगे। अब इसके आगे कौन सी संख्या लिखा हुआ है, जो संख्या लिखा हुआ है उसको उठाओ और उसके बाद उसके आगे वाला, तो यानी चार एक पाँच, तो यहाँ पर हम कितना लिख देंगे, पाँच। तो यानी कि यही हमारा वर्ग हो गया। अब इसको देखिए, इसको ध्यान से आपको देखना है और ध्यान से इसको समझना है। अगर एक बार आप समझ जाएंगे तो इसको आप भूलेंगे नहीं, और ये बहुत अच्छा ट्रिक है। और यहाँ पर आपको क्या करना है, अब जैसे कि यहाँ पर सोलह का वर्ग निकालना है तो क्या करना है, ध्यान से देखिएगा। देखिए सबसे पहले आपको एक का वर्ग निकालना है, यहाँ पर एक लिखिए, और यहाँ पर छः का वर्ग निकालने के लिए यहाँ पर आप कुछ बीच में जगह छोड़ दीजिए। उसके बाद यहाँ पर छः का वर्ग निकालेंगे तो कितना हो जाएगा, छः छंग छत्तीस। तो यानी कि यहाँ पर दो संख्याएं हैं, यहाँ पर हम जीरो नहीं लगाएंगे। और यहाँ पर अब हम क्या करेंगे, बीच में क्या भरेंगे, यानी इसको इसको आपस में क्या करेंगे, हम गुणा करेंगे। तो एक गुणे छः करेंगे तो छः का नाम छः हो जाएगा, और छः गुणे दो करेंगे फिर उसके बाद, यानी कि इसको इसको आपस में गुणा करने के बाद जितना आए उसको दो से मल्टीप्लाई कर दीजिए, यानी दो से उसको गुणा कर दीजिए। तो यहाँ पर छः गुणे एक करेंगे तो छः का नाम छः और छः दूनी बारह, तो यानी कि यहाँ पर हम कितना लिखेंगे, बारह।
अब क्या करेंगे, हम सबको आपस में जोड़ देंगे। जोड़ेंगे कैसे, यहाँ पर जो सबसे अंत में जो संख्या लिखा होता है उसको हम सबसे पहले लिख देंगे। लिखने के बाद उसके आगे जो संख्या दिया हुआ है उस संख्या को उसके आगे वाले संख्या से हम क्या करेंगे, जोड़ देंगे। तो यानी कि तीन और दो, तीन दो जोड़ देंगे तो कितना हो जाएगा, पाँच। तो यहाँ पर हम कितना लिख देंगे, पाँच। अब देखिए इस संख्या को यहाँ तक छोड़ दीजिए। अब इसके आगे वाली संख्या लीजिए। अब इसके आगे संख्या कौन है, एक, और इसको इससे जोड़ेंगे तो एक एक दो, तो यहाँ पर कितना हो जाएगा, दो, यानी दो सौ छप्पन। पूरा हमारा वर्ग कितना हो गया, दो सौ छप्पन। अब जैसे अट्ठारह का है तो यानी एक का वर्ग एक और आठ का वर्ग चौंसठ, तो यहाँ पर चौंसठ लिख दीजिए। अब इसके बाद आठ गुणे एक करेंगे तो आठ के नाम आठ और आठ दून सोलह, तो यहाँ पर हम सोलह लिख देंगे। अब इसके बाद सबको हम जोड़ देते हैं, तो चार संख्या पीछे में पीछे आपको लिख देना है क्योंकि इस संख्या को नहीं चेंज किया जाता है। अब क्या करेंगे, इसको इससे जोड़ देंगे तो छह दूनी बारह, छह छह बारह हो जाएगा और यहाँ पर हासिल कितना बचेगा, एक बचेगा। अब क्या करना है आपको, इसको उठाना है एक और एक, एक एक दो, दो एक तीन, यानी हासिल आपको क्या करना है, जोड़ देना है। तो ये आपका अट्ठारह का वर्ग हो गया। अब मान लिया यहाँ पर आ गया छियासी। अब छियासी का हमको निकालना है तो इसको कैसे निकाल-, निकालेंगे, तो इसके लिए सबसे पहले इसका वर्ग करेंगे तो आठ ढाई चौंसठ हो जाएगा। अब इसके बाद इसका वर्ग करेंगे तो बीच में जगह छोड़कर यहाँ पर लिखेंगे, सॉरी छः, हाँ सही है, छः छंग छत्तीस, तो यहाँ पर इतने छत्तीस लिख देंगे। अब इसके बाद क्या करेंगे, बीच में हमको लिखना है इसको, इसको आपस में गुणा करना है, तो आठ गुणे छः करेंगे तो कितना हो जाएगा, आठ छंग अड़तालीस हो जाएगा, और अड़तालीस गुणे दो करेंगे तो, तो कितना हो जाएगा, छियानबे हो जाएगा। तो यहाँ पर कितना लिख देंगे हम, छियानबे। अब क्या करना है, अब इसको जोड़ेंगे कैसे, देखिए यहाँ पर जो लिखा हुआ है छः, इसको क्या करना है हमको उसी तरह लिख देना है। अब इसके आगे कौन सी संख्या लिखा है, तीन, और इसको छः से क्या करेंगे हम, जोड़ देंगे, तो छः तीन कितना हो जाएगा, नौ हो जाएगा। अब इसके बाद क्या करेंगे, उसके वाली संख्या आगे वाली संख्या उठाएंगे, तो यहाँ पर नौ लिखा हुआ है, यहाँ पर चार लिखा हुआ है, नौ चार तेरह के तीन हासिल एक आया। अब इसके बाद छः और एक, छः एक सात, तो ये आपका क्या हो गया वर्ग, छियासी का वर्ग। अब इसी तरह हम मान लिया छियासी का वर्ग। अब यहाँ पर निकालते हैं हम सतासी का। देखिए अभी तक तो दोस्तों हमारे बीच में आ-, यानी कि यहाँ पर जो बीच में था तो यहाँ पर दो संख्या आती थी। अब देखिए आइए देखते हैं कि जब तीन संख्याएं यहाँ पर बीच में आ जाएं तो उनको कैसे जोड़ते हैं। देखिए यहाँ पर मान लिया है सतासी का वर्ग, सतासी का वर्ग करेंगे तो यहाँ पर सबसे पहले हमको आठ ढाई चौंसठ और इसके बाद इसका वर्ग करेंगे तो यहाँ पर लिख देंगे सात उनचास, तो यहाँ पर उनचास का वर्ग हो जाएगा, यहाँ पर सात का वर्ग हो जाएगा। अब यहाँ पर बीच में हमको क्या लिखना है, आठ और गुणे सात करेंगे, उसके बाद दो करेंगे, आठ गुणे सात करेंगे तो आठ आठ सते छप्पन और छप्पन गुणे दो करेंगे तो कितना हो जाएगा, एक सौ बारह हो जाएगा। तो यानी कि एक सौ बारह हो जाएगा। तो एक सौ बारह को यहाँ पर हमको क्या करना है, लिख देना है। अब देखिए इसको जोड़ेंगे कैसे, इस, इसके लिए सबसे पहले अंत में जो संख्या है उसको लिख दीजिए। अब क्या करेंगे, इसको इससे जोड़ेंगे तो चार दो कितने हो जाएंगे, छः हो जाएंगे। अब यहाँ पर आपको ध्यान देना है, यहाँ पर ध्यान आपको क्या देना है कि यहाँ पर जो दो संख्याएं आपको साथ ही लेकर चलना है, यानी कि जैसे यहाँ पर ग्यारह है तो यानी ग्यारह और प्लस चार, तो ग्यारह चार पंद्रह की पाँच हाथ आई एक, तो यहाँ छः एक सात, तो यहाँ पर सात ऐसे हो जाएगा। यहाँ पर आपको ध्यान रखना है कि यहाँ पर इसको तो एक के साथ जोड़ देंगे, इसके साथ जोड़ देंगे, लेकिन यहाँ पर आपको दो संख्याएं साथ ही लेकर चलना है, नहीं तो गलत हो जाएगा। अब इस, इसी तरह से मान लिया हमको अठासी का वर्ग निकालना है तो इसका कैसे निकालेंगे, तो देखिए आठ ठाई चौंसठ और आठ ठाई चौंसठ, इन दोनों को क्या, अब इसको इसको आपस में गुणा करेंगे तो आठ ठाई चौंसठ और चौंसठ गुणे दो करेंगे तो कितना होगा, एक सौ अट्ठाईस हो जाएगा। अब यहाँ पर हम कितना लिखेंगे, एक सौ अट्ठाईस। अब यहाँ पर हम कितना लिखेंगे, चार लिख देंगे। अब इसको इसको जोड़ेंगे तो कितना हो गया, आठ और छः, आठ छः चौदह चार हासिल एक, और यहाँ पर कितना बारह पूरा लेना है, बारह चार सोलह, सोलह एक सत्रह के सात हासिल एक, और यहाँ पर छः एक सात, तो यहाँ भी सात, तो यहाँ पर ऐसे हो जाएगा अट्ठासी का वर्ग। इसी तरह से हम सभी वर्ग निकाल लेंगे। तो I hope आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आप इसी तरह के नए नए वीडियो देख पाएँ। Thank for watching, see you again in next video.